नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुमान शुक्ला स्वागत करता हूं आपका Takshshila Tutorials के ऑनलाइन चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि हम लोग लेसन पढ़ रहे थे, लेसन नंबर 9, दोस्तों आज का लेक्चर जो हमारा रहेगा वो एक नॉर्मल डिस्कशन का रहेगा। इसमें हम ना किसी टॉपिक की बात करने वाले हैं, ना ही किसी लेसन की बात करने वाले हैं, बल्कि एक नॉर्मल सा डिस्कशन करेंगे ताकि हमको और आपको ये क्लियर हो जाए कि कैसे आगे की रणनीति को हमको बनाना है और कैसे लेसन को कंप्लीट करना है, कैसे बचे हुए लेसन यानी जो हमने पढ़े हुए हैं उनको कैसे तैयार करना है। ये सारी बातें दोस्तों आज के लेक्चर में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं लेक्चर को और देखते हैं कि इसमें हमको क्या देखना है। अब दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर हमने कुछ लेसन्स लिखे हुए हैं, ये लेसन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इन चीज़ों को ध्यान से सुनिएगा। ये जो लेसन हमने पीछे लिखे हुए हैं ये लेसन आपके पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं इस लेसन को छोड़कर। यानी ये लेसन जो आपका नाइन्थ लेसन जो अभी आपका चल रहा है, जैसा सभी को पता है, उसमें आपके तीन लेक्चर्स कंप्लीट किए गए हैं। उन तीन लेक्चर्स के बाद ऐसा तो नहीं है कि जो नाइन्थ लेसन है उसमें तीन ही लेक्चर होंगे, बल्कि उसमें भी क्या होते हैं, नंबर ऑफ लेक्चर्स होंगे। वो नंबर ऑफ लेक्चर्स आपको डे बाय डे मिलते भी रहेंगे, आगे भी मिलेंगे और इस तरीके से हम अपने लेसन को कंप्लीट भी करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमने ये देखा हुआ है कि लेसन नंबर जो नाइन है वो हमारा अभी चल रहा है, तो इसका मतलब क्या है सर, ये लेसन नंबर एट तक आपका क्या कर दिया गया है, कंप्लीट कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है आपका, कंप्लीट कर दिया गया है। अगर कोई लेसन कंप्लीट हो चुका है तो अब जिम्मेदारी किसकी बनती है सर, जिम्मेदारी हमारी बनती है कि हम इन लेसन्स को कैसे तैयार करेंगे। इसके बारे में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। दोस्तों जब तक आपकी बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी नहीं होगी, बहुत ही अच्छी प्लानिंग नहीं होगी, तब तक आप इन लेसन्स को तैयार नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं इन लेसन को हम अच्छी तरीके से तैयार कैसे करेंगे और ये लेसन है क्या। इन लेसन के बारे में आपने भी सुना होगा सर, ये सबसे पहला लेसन हमने पढ़ाया था रासायनिक बलगतिकी, सभी को आता होगा। उसमें हमने प्रथम कोटि की अभिक्रिया, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया, इस तरीके से हमने कई सारी अभिक्रियाएं भी कराई हुई थी। अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, कोटि और आणविकता में अंतर क्या होता है, इन सारी बातों को हमने वहां पर कंप्लीट किया हुआ था। तो दोस्तों पहला लेसन हमने कौन सा कराया था, रासायनिक बलगतिकी। दूसरा लेसन हमने कौन सा कराया था, विलयन कराया था। यानी रासायनिक बलगतिकी जब हमारा ओवर हो गया था तब हमने कौन सा लेसन कराया था, विलयन कराया था। विलयन लेसन कंप्लीट होने के बाद में हमने किस लेसन की बात करी हुई थी, डी और एफ ब्लॉक के तत्व, जिसमें हम डी ब्लॉक के एलिमेंट्स को क्या बोलते थे सर, ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलते थे, यानी संक्रमण तत्व कहते थे। और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स को क्या कहते थे सर, बोलते थे इसमें दो प्रकार की श्रेणियां पाई जाती हैं, या तो लेंथेनाइड श्रेणी होगी, एक्टिनाइड श्रेणी होगी। इस तरीके से हमने डी ब्लॉक के तत्वों को और एफ ब्लॉक के तत्वों को वहां पर कंप्लीट किया हुआ था। वहां पर हमने लेंथेनाइड संकुचन की भी बात करी हुई थी। ये सारी बातें हमने कहां पर करी हुई थी, अपने तीसरे लेसन में इन चीजों को कंप्लीट किया हुआ था। अब दोस्तों जब हमारे तीसरा लेसन हो गया था तब हम बढ़ते थे चौथे लेसन की तरफ, और चौथे लेसन में हमने क्या पढ़ा था, जैवाणु के बारे में। जैवाणु में हमने क्या पढ़ा सर, कार्बोहाइड्रेट को पढ़ा, ग्लूकोज को पढ़ा, फ्रैक्टोज को पढ़ा, सेलुलोज को पढ़ा, इस तरीके से हमने स्टार्च को पढ़ा था। ये सारी बातें हमने कहाँ पर करी हुई थी? ये सारी की सारी बातें दोस्तों हमने करी हुई थी जैव अणु में। अब दोस्तों जब जैव अणु हमारा लेसन कंप्लीट हुआ था तब हम बढ़े थे कहाँ की तरफ, पी ब्लॉक एलिमेंट। और दोस्तों ये वाला लेसन आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग भी रहा होगा। क्यों रहा होगा? क्योंकि अभी तक हमने यहाँ तक इस इन लेसन में फिगर की तो बात नहीं करी हुई थी, बल्कि जब हम फिफ्थ लेसन पर आए थे तो वहां पर हम लगभग हर लेक्चर में एक ना एक फिगर बनाते थे। उस फिगर को हम देखते थे कि कैसे बनाएंगे। अगले लेक्चर में हम उस फिगर के बारे में जानते थे। जैसा कि हमने पी ब्लॉक एलिमेंट को जब हम पढ़ा रहे थे तब आपको वहां पर भी बताया हुआ था कि ये लेसन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने बताया था लेड कक्ष विधि के द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण कैसे किया जाएगा, या हम बात करते थे संपर्क विधि के द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण कैसे किया जाएगा, ओस्टवाल्ड विधि के द्वारा नाइट्रिक अम्ल को कैसे बनाया जाएगा, हैबर विधि के द्वारा अमोनिया को कैसे बनाया जाएगा। ये सारी बातें दोस्तों हमने कहां पर करी हुई थी? ये सारी की सारी बातें हमने दोस्तों पी ब्लॉक एलिमेंट्स में की हुई थी। यानी ये जो फिफ्थ लेसन था ये आपके लिए लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लॉन्ग क्वेश्चन के लिए अन्य भी लेसन है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बल्कि यहाँ पर फिफ्थ लेसन भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि इन लेसन के अंदर हमने फिगर को बहुत ही अच्छी तरीके से कंप्लीट भी किया हुआ था और अच्छी तरीके से उनको सीखा हुआ भी था। अब दोस्तों फिफ्थ लेसन तक कंप्लीट जब कर लिया था तब हम बात करते थे सर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। यानी हमने अभी तक तो ये देखा केमिस्ट्री का मतलब क्या होता है। जैसे अगर आपसे कोई कह दे कि सर हम आपको केमिस्ट्री पढ़ाएंगे, ठीक है, अब केमिस्ट्री से दिमाग में क्या आता है, सर हमको ये पढ़ना पड़ेगा, इतनी सारी रिएक्शंस होती हैं, वो सारी रिएक्शंस कैसे कंप्लीट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ तक तो हमने ज़्यादा रिएक्शंस नहीं कराई हैं, बल्कि रिएक्शन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? रिएक्शन की शुरुआत हुई थी लेसन नंबर सिक्स से लेसन नंबर नाइन तक, जो अभी हम आज भी लेसन को या इस लेसन में हम रिएक्शंस को पढ़ रहे हैं। अब दोस्तों लेसन नंबर सिक्स से लेसन नंबर नाइन में हमने क्या किया, रिएक्शंस के बारे में पढ़ा, जिसमें सबसे पहला लेसन था हमारा, यानी सिक्स लेसन था हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन। और हेलो का मतलब वो वाला हेलो नहीं है जब हम किसी को कॉल करते हैं तो क्या कहते हैं, हेलो। हेलो का मतलब यहां पर क्या है, हेलो का मतलब होता है हेलोजन। और हेलोजन क्या होते हैं, F C L B R I A T, जिसमें हमने क्या बताया था सर, ए टी कोई हेलोजन नहीं होता, फ्लोरीन को मेंशन नहीं करते, इसका मतलब क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की बात करते हैं। तो दोस्तों यहां पर हमने हेलो एल्केन और हेलो एरीन को भी कंप्लीट किया हुआ था। आप उन रिएक्शंस को अच्छे से पढ़ाई करेंगे, अच्छे से उनकी प्रैक्टिस करेंगे। रिएक्शंस की बेटा प्रैक्टिस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, प्रैक्टिस जब तक नहीं करेंगे रिएक्शंस कंप्लीट नहीं हो पाती हैं। इन बातों को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, जब हमने हेलो एल्केन और हेलो एरीन के बारे में पढ़ लिया था, फिर हम कहाँ चले थे, एमीन में गए थे। और एमीन का हमने फॉर्मूला क्या बताया था, आर एन एच टू आपको बताया हुआ था, एमीन इसे ही तो बोलते थे, एन एच टू को क्या बोलते थे, एमीन बोलते थे। और इस एमीन में हमने प्राइमरी एमीन, सेकेंडरी एमीन और टर्सरी एमीन, बहुत सारी बातें हमने, बहुत सारी रिएक्शंस भी पढ़ी हुई हैं। ये लेसन भी हमने एमीन को कंप्लीट किया हुआ था। अब दोस्तों एमीन कहाँ से आया था ये भी हमने डिस्कस किया था। एमीन कहाँ से आया था, अमोनिया से आया था। और एमीन में नाइट्रोजन पर हमने क्या बताया था सर, एक इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होता है, अगर वो इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित है तो इसका मतलब क्या होगा, ये भी बातें हमने कहाँ पर करी हुई थी दोस्तों, ये सारी बातें हमने लेसन नंबर सेवन में आपसे की हुई हैं। अगर कोई ऐसा है जो लेसन नंबर सेवन को अच्छे से नहीं पढ़ा है या उसको समझ में नहीं आया है तो वो लेक्चर्स को उठा के पुनः देख सकता है और अपने नॉलेज को इंप्रूव कर सकता है। अब दोस्तों बढ़ते हैं आगे की तरफ। लेसन नंबर एट में हमने क्या पढ़ा, लेसन नंबर एट में हमने ये देखा अल्कोहल क्या होते हैं, फिनॉल क्या होता है और ईथर क्या होता है, यानी अल्कोहल, फिनॉल तथा ईथर, इन सारी बातों, इन सारी चीजों की हमने क्या किया था, इन सभी चीजों की हमने बातें की हुई थी। वहां पर इन सारी, इन सभी टॉपिक पर रिएक्शंस को भी पढ़ा हुआ था। ये जब रिएक्शन हम कंप्लीट कर लिए थे, यानी अपना पूरा का पूरा लेसन अच्छे तरीके से पढ़ लिए थे, फिर हम बढ़े थे आगे की तरफ। और जो हमारा नाइन्थ लेसन है वो क्या है, एलिफेटिक एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड। यानी ये लेसन अभी हमारा क्या है, ये लेसन अभी हमारा चल रहा है, जिसमें हमने लगभग तीन लेक्चर कंप्लीट किए हुए हैं। यानी हमने 9.1 को पढ़ा है, 9.2 को पढ़ा है और 9.3 को पढ़ा है। अब दोस्तों 9.3 के बाद क्या आना चाहिए था, आपका आना चाहिए था 9.4, लेकिन हम आज क्या कर रहे हैं, आपसे नॉर्मल डिस्कशन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, नॉर्मल डिस्कशन कर रहे हैं, ताकि आपको ये चीजें क्लियर होती रहें कि अभी तक हमने आखिरकार केमिस्ट्री में पढ़ा क्या क्या है। जब तक आपको ये नहीं क्लियर होगा कि आपने क्या पढ़ा है, आपको क्या पढ़ना है, कितने लेसन बाकी हैं, कितने लेसन कंप्लीट हो चुके हैं, कंप्लीट लेसन को कैसे तैयार करना है, आगे के लेसन को सर कैसे कंप्लीट कराएंगे, ये सारी बातें आपकी नॉलेज में होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। इसीलिए दोस्तों हम एक नॉर्मल डिस्कशन आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगे कि कहाँ तक हमारी तैयारी पहुंची है, कितने लेसन को हमने कंप्लीट किया है, कितने लेसन हमको कंप्लीट करने हैं। ये सारी बातें दोस्तों हम इस लेक्चर में कर रहे हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, यहां तक तो हमने कंप्लीट कर लिया, लेसन नंबर नाइन में 9.3 तक कंप्लीट किया है, लेसन नंबर नाइन में 9.4, 9.5, 9.6, इस तरीके से नंबर ऑफ लेक्चर्स आपको क्या होंगे आगे मिलते रहेंगे। यानी कल आपको क्या मिलेगा, 9.4 मिलेगा, नेक्स्ट डे आपको क्या मिल जाएगा, 9.5 मिलेगा, इस तरीके से 9.6 मिलेगा। इस तरीके से आपको लेक्चर्स मिलते रहेंगे। और जब 9 लेसन हमारा कंप्लीट हो जाएगा फिर बढ़ेंगे हम अपने बचे हुए लेसन की तरफ, जहां पर हमारे कितने लेसन अभी बाकी रह गए हैं, केवल 4 लेसन। कितना लेसन बाकी है, केवल और केवल 4 लेसन बाकी हैं। इसका मतलब आपने बहुत ही अच्छी दूरी, बहुत ही लंबी दूरी और बहुत ही अच्छी पढ़ाई आपने कहां तक कंप्लीट कर लिया है, लेसन नंबर 9 तक आपने कंप्लीट कर लिया। यानी इतने सारे लेसन आपने पढ़ लिए हैं। इतने सारे लेसन पढ़ने के बाद आपके पास लेक्चर भी हैं, आपके पास यहां से भेजे गए नोट्स भी हैं, उन नोट्स को पढ़िए, लेक्चर को पुनः देखिए।
एक बार नहीं समझ में आ रहा दोबारा देखिए, तिबारा देखिए और अपनी नॉलेज को जरूर बढ़ाइए। जब तक नॉलेज नहीं बढ़ेगी तब तक आपका बहुत ही अच्छा नंबर नहीं आने वाला। सो दोस्तों नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। अब ये जो चार लेसन बचे हुए हैं इनमें भी हमको नंबर ऑफ लेक्चर पढ़ने पड़ेंगे। दोस्तों टेंशन आप बिल्कुल भी ना लीजिएगा, ये जो लेसन है ये आपके कंप्लीट कर दिए जाएंगे। इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताएंगे, ये सारी बातें हम करेंगे, लेकिन ये सारी बातें आपके पेपर के एक महीने पहले पहले तक आपकी क्या हो जाएंगी, सारी की सारी चीजें कंप्लीट कर दी जाएंगी। बहुत ही जल्दी ये भी लेसन आपके कंप्लीट कर दिए जाएंगे ताकि आपको बोर्ड एग्जाम के लिए कम से कम एक से डेढ़ महीना बहुत ही अच्छी तरीके से मिल जाए और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से हो जानी चाहिए। क्योंकि हम क्या करेंगे, सारी की सारी हम एक डेढ़ महीने पहले तक, जिस दिन बोर्ड का एग्जाम होगा उसके एक डेढ़ महीने पहले आपका सारा सिलेबस आपके हाथ में होगा, सारी चीजें आपके हाथ में होंगी। बस आपको करना क्या है, तैयारी आपको करनी है, हमको सपोर्ट करना है, आपको तैयारी करनी है, आपको ही पढ़ाई करनी है। ऐसा तो नहीं है हम यहाँ पर पढ़ा रहे हैं आपके लिए, हम पढ़ लें तो आपके नंबर आ जाएंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। बल्कि होगा क्या सर, पढ़ाई आपको ही करनी पड़ेगी। आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, कैसे चीजों को मैनेज करना है, ये सारी चीजें दोस्तों आपको आनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा जो लेसन बचा हुआ है वो कौन सा है, उपसहसंयोजी यौगिक। नेक्स्ट लेसन कौन सा बचा हुआ है, वैद्युत रसायन। नेक्स्ट लेसन कौन सा बचा हुआ है, पृष्ठ रसायन। और नेक्स्ट लेसन आपका कौन सा बचा हुआ है, ठोस अवस्था। और जिस दिन हम ठोस अवस्था के लास्ट लेक्चर पर पहुंचेंगे वहां पर केमिस्ट्री का क्या हो जाएगा दोस्तों, एंड हो जाएगा। यानी केमिस्ट्री का पूरा का पूरा सिलेबस आपके हाथों में होगा, सारे के सारे नोट्स आपके हाथों में होंगे, सारी की सारी नॉलेज आपके हाथों में होगी और सारी की सारी वीडियोस भी आपके हाथों में होंगी। बल्कि बस आपको करना क्या है, आपको अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है। दोस्तों लेसन नंबर नाइन हम चला रहे हैं, ये सीरीज आपकी चलेगी। जैसे ये लेसन फिनिश होगा वैसे ही हम इन लेसन की भी सीरीज आपको देंगे। ये सीरीज भी आपको मिलेगी, आपको टेस्ट भी मिलते रहते हैं ताकि आप टेस्ट के माध्यम से आप ये भी देख सकते हैं कि जो आपके लेक्चर दिए जा रहे हैं उनमें आपकी कितनी तैयारी है। दोस्तों इस तरीके से आप ध्यान रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई जरूर करना है, क्योंकि जब तक पढ़ाई नहीं होगा तब तक बहुत ही ज्यादा समस्याएं होने वाली हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके पास केवल और केवल केमिस्ट्री ही नहीं पढ़ना है, बल्कि आपके पास क्या होगा, मैथ्स वाले होंगे तो उनके पास क्या होगा, फिजिक्स होगा, केमिस्ट्री होगा, मैथ होगा, इंग्लिश होगा और हिंदी होगा। दोस्तों केमिस्ट्री हम पढ़ाते हैं, हम ये बिल्कुल भी नहीं कहते हैं कि आप इंग्लिश नहीं पढ़िएगा, आप हिंदी नहीं पढ़िएगा, या आप मैथ नहीं पढ़िएगा, या आप बायो नहीं पढ़िएगा। सारे के सारे सब्जेक्ट अपनी जगह पर क्या है, इंपॉर्टेंट है। जिस तरीके से हम लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और या बायोलॉजी ये सारी चीजें पढ़ते हैं, उसी तरीके से हमारे लिए इंग्लिश और हिंदी भी इंपॉर्टेंट है।
इंग्लिश भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंग्लिश में अगर नंबर कम हो गया तो आपकी परसेंटेज क्या हो जाती है, डाउन हो जाती है। और हम नहीं चाहते हैं कि किसी भी स्टूडेंट की परसेंटेज डाउन हो, बल्कि परसेंटेज क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए। और बढ़ेगी कब? जब आप सभी सब्जेक्ट्स पर ध्यान देंगे। आप क्या करिए, संडे संडे आप लोग हिंदी जरूर पढ़ाई करिएगा। जब तक हिंदी नहीं पढ़ेंगे तो फिर हिंदी का पेपर जिस दिन आएगा उस दिन मॉडल लेके क्या करेंगे, तैयारी करने की कोशिश करेंगे। इस तरीके से आपको क्या करना है, हिंदी भी पढ़ना है, इंग्लिश भी पढ़ना है। और इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे तब भी आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो दोस्तों हम पूरी उम्मीद करते हैं आप इन लेसन को भी तैयार करेंगे, इन लेसन को भी हम पढ़ेंगे और आप इंग्लिश भी पढ़ेंगे, आप हिंदी भी पढ़ेंगे, आप बायो भी पढ़ेंगे, आप मैथ भी पढ़ेंगे, आप फिजिक्स भी पढ़ेंगे और आप केमिस्ट्री भी पढ़ेंगे, क्योंकि केमिस्ट्री भी आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। आपके लिए सारे सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। बायो वाले बायो पढ़ेंगे, मैथ वाले मैथ पढ़ेंगे, और क्या करना है, और हमको बाकी अदर सब्जेक्ट्स की भी तैयारी करनी है। सो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और लेसन नंबर नाइन को हम आगे बढ़ाएंगे। फिर लेसन नंबर नाइन जब फिनिश करेंगे तब हम बात करेंगे इन लेसन की, और हम कहाँ चलेंगे, अपने एंड की तरफ चलेंगे, और हमारा केमिस्ट्री को, केमिस्ट्री का जो सिलेबस है वो हम क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। सो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।